नमस्कार, Sansad TV में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रतिबिंब शर्मा। समानता के सूत्रधार इस विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज पूरा देश भारत रत्न बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती मना रहा है। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में मध्य प्रदेश के महू में एक गांव में हुआ था। उस दौर में उन्हें आर्थिक और सामाजिक भेदभाव का सामना करना पड़ा। तमाम विषम परिस्थितियों के बावजूद उन्होंने शिक्षा का दामन कभी नहीं छोड़ा, बल्कि विदेश जाकर उच्च शिक्षा ग्रहण की। साथ ही समाज के कमजोर वर्ग को शिक्षित होने के लिए लगातार प्रेरित भी किया। देश के संविधान निर्माण में उनका महत्वपूर्ण योगदान था।
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर समाज सुधारक, विचारक और भारतीय संविधान के प्रमुख शिल्पकार। उन्होंने कमजोरों को दिलाई राजनीतिक हिस्सेदारी और किया आह्वान, शिक्षित बनो, संगठित रहो, संघर्ष करो और बनो महान। बाबा साहेब के नाम से मशहूर अंबेडकर ने जीवन में किए कई बड़े काम। पिछड़ों और महिलाओं के हक की उठाई आवाज। भारत सरकार ने अतुलनीय योगदान के लिए उन्हें 1990 में दिया भारत रत्न सम्मान।
बाबा साहेब की जयंती पर संसद भवन के तत्वाधान में आज एक बड़ा समारोह आयोजित हो रहा है। समारोह की तस्वीरें आपके साथ लगातार साझा करेंगे। साथ ही बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जयंती पर साझा करेंगे दो विशेष मेहमानों के बाबा साहब के बारे में विचार। उनका परिचय मैं आपसे करवा देता हूं। प्रोफेसर श्री प्रकाश सिंह, निदेशक साउथ कैंपस दिल्ली यूनिवर्सिटी हमारे साथ मौजूद हैं। आपका स्वागत है। डॉक्टर देवेंद्र सिंह, पूर्व निदेशक डॉक्टर अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। आ, हम लोग बात कर रहे थे, बहुआयामी व्यक्तित्व के धनी थे बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, लेकिन आ, उनके आ, बहुत सारे आयाम जो है सामने नहीं आ पाए। सिर्फ सामाजिक समरसता और समानता का जो सूत्र उन्होंने दिया था इस पूरे देश को ही नहीं बल्कि पूरे विश्व को, वही एक पक्ष उनका सामने आ पाता है। श्री प्रकाश जी।
धन्यवाद प्रतिबिंब जी। आपके इस मंच के माध्यम से समग्र देश को बाबा साहब की इस पावन जयंती के अवसर पर बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई। बिल्कुल सही कहा आपने कि बाबा साहब का समग्र अभी पूरी दुनिया को, भारत को पता नहीं है। उनकी रचना का एक अंश ही हम सबके बीच में है। उनके द्वारा किए गए शोध, उनके द्वारा किए गए काम जनता के बीच में जिस रूप में जाने चाहिए थे वो नहीं गए हैं।
जी श्री प्रकाश जी, शायद कुछ आपके ऑडियो में कुछ तकनीकी व्यवधान है, आ, उसको ठीक करते हैं।
सौभाग्य से।
देवेंद्र जी भी हमारे साथ मौजूद है। देवेंद्र जी, यहाँ पर आप बात पूरी कीजिएगा जो श्री प्रकाश जी ने शुरू की थी बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी के व्यक्तित्व को लेकर।
जी, जो अभी प्रोफेसर साहब कह रहे हैं उस बात में मैं उससे बिल्कुल सहमत हूँ कि उनके व्यक्तित्व को पूरी तरह आंका ही नहीं गया। और एक व्यक्ति जो न केवल मानवता के लिए जिए बल्कि देश के लिए भी अपना सर्वस्व न्यौछावर कर दिया, उनको अनफॉर्चुनेटली हम कहें दुर्भाग्यवश कुछ समय जो उनकी प्रतिभा को दबाए रखा, तो मैं उसको ये कहना चाहूँगा कि कुछ सरकारें ऐसे चश्मा लगा के बैठ रही जिनमें उनका पूर्ण व्यक्तित्व दिखा ही नहीं। तो हमें सबसे पहले जो करना चाहिए वो ये करना चाहिए कि बाबा साहब को पहले उनके संपूर्ण व्यक्तित्व को देख के ये पता लगाना चाहिए कि इन्होंने हमारे देश के लिए और पूरी मानवता के लिए क्या कुछ किया है। मैं छोटा सा उदाहरण दे के आपको बताना चाहता हूँ कि डॉक्टर अंबेडकर है क्या।
जी।
देखिए, हमारे देश में जितने भी सुधारक हुए हैं, और लगभग हम हर सदी में देखते हैं तो हर सदी में कोई एक दो सुधारक बहुत बड़े हमें मिलते हैं, और स्वतंत्रता वाली सदी में तो बहुत लोग आए थे, उस सदी के तो सुधारकों की हमारे पास लाइन लगी पड़ी है। तो उन सुधारकों को अगर उनकी मानसिकता का हम थोड़ा सा अध्ययन करें तो सभी सुधारकों में एक समानता है कि उनके रास्ते अलग हो सकते थे, लेकिन उनका लक्ष्य एक ही था कि भारत को आगे लेके लेके जाना, इस देश दुनिया को आगे लेके जाना। बाबा साहब की भी वही सोच थी। वो एक नेशनलिस्ट अपनी सोच को लेके आगे चल रहे थे और उस सोच को लेके वो ये दिखाना चाहते थे कि इस देश दुनिया में मैं भारत को किस स्थान पर देखना चाहता हूँ और भारत की क्या छवि पूरे संसार में जानी चाहिए।
जी।
उसको लेके बाबा साहब लगातार प्रयत्न करते रहते थे, चाहे वो उन्होंने पढ़ाई के माध्यम से या लेखों के माध्यम से या अपने कार्यों के माध्यम से बताने की कोशिश करी हो। वो सारा एक ही उनकी उनमें था कि मेरे लिए देश पहले है, उसके बाद सब कुछ है। तो ऐसे बाबा साहब के व्यक्तित्व को एक ही आयाम को देखना कि वो दलित लीडर थे या उन्होंने सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, वो उनकी जो व्यक्तित्व है उसके साथ एक तरह से अन्याय था और वो कभी होता रहा, लेकिन संयोग से वो अब सामने आ गया तो बहुत अच्छी बात है।
श्री प्रकाश जी, सबसे बड़ी बात यह है, चलिए शिक्षा से ही प्रारंभ करते हैं। आ, आ, शिक्षा के लिए जब उन्होंने अपनी माताजी से कहा तो उन्होंने कहा कि तुझा शिक्षा ग्रहण कर, लेकिन तुझे बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, तुझे दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, तू सहना और सहने के बाद शिक्षा ग्रहण करना और शिक्षा को लेकर समाज में जागरूकता भी पैदा करना। शिक्षा को लेकर उनमें इतना ज़्यादा जो है गहरा लगाव कहाँ से आया बचपन से ही?
देखिए, <clears throat> बाबा साहब का जीवन का एक एक पल बहुत अनुकरणीय है, बहुत प्रेरणादायी है। जब उन्होंने अपनी माँ से शिक्षा के लिए आग्रह किया कि मेरा एडमिशन करा दो, तो बड़ा बड़ा मार्मिक सा एक शब्द है। बाबा साहब कहते हैं कि मेरा आप एडमिशन करवा दो, मैं चप्पलों के साथ यानी सबसे आखिरी पंक्ति में भी बैठ करके पढ़ लूँगा।
जी।
और ठीक इसी तरीके से अगर उनके अपने घर के परिवेश को देखें तो मैं कई बार कहा करता हूँ कि गांधी जी की बकरी तो पूरे देश और दुनिया में चर्चा का केंद्र बनी, लेकिन बाबा साहब अंबेडकर के अपने घर में परिवार के साथ रहने वाली वो बकरी जिसको सहलाते हुए अपनी शिक्षा पूरी कर रहे थे या पढ़ते थे रात में शाम को, उसकी कोई चर्चा नहीं करता है।
जी।
तो बाबा साहब अभाव में पले, अभाव में पढ़े और अभाव में ही आगे बढ़े और उन्होंने <clears throat> ऐसी मिसाल दुनिया में कायम की जिसका।
जी, शिक्षा की बात यहाँ पर चल रही है तो हम बता दें कि बाबा साहब शिक्षा का कितना आदर करते थे, इसका अंदाज उनके द्वारा हासिल की गई डिग्रियों से लगाया जा सकता है। उन्होंने अपने जीवन काल में बत्तीस डिग्रियां हासिल की। यही नहीं, उन्हें पुस्तकें पढ़ने का बेहद शौक था। उनकी निजी लाइब्रेरी में छत्तीस हज़ार से ज़्यादा पुस्तकें थीं। आइए विशेषज्ञ मेहमानों से चर्चा करें। उसके बीच में हम लोग सैंड आर्ट के ज़रिए जानते हैं बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी के व्यक्तित्व से जुड़ी कुछ अन्य विशेषताओं को भी।
कांग्रेस की कटु आलोचना करने के बावजूद डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की प्रतिष्ठा एक अद्वितीय विद्वान और विधिवेता की थी। यही कारण था कि 15 अगस्त 1947 को स्वतंत्रता मिलने के बाद बनी अंतरिम सरकार में बाबा साहब अंबेडकर को देश का पहला कानून और न्याय मंत्री बनाया गया। 29 अगस्त 1947 को बाबा साहेब अंबेडकर को स्वतंत्र भारत के नए संविधान की रचना के लिए बनी संविधान की मसौदा समिति के अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया गया।
संविधान निर्माण के लिए उन्होंने 60 देशों के संविधानों का अध्ययन किया। गहन चिंतन मंथन के बाद दो साल 11 महीने और 18 दिनों में भारत का संविधान तैयार हुआ, जिसे 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकार किया गया। अपने काम को पूरा करने के बाद बाबा साहब ने कहा, मैं महसूस करता हूँ कि संविधान साध्य है, लचीला है, पर साथ ही ये इतना मजबूत भी है कि देश को शांति और युद्ध दोनों समय जोड़कर रख सके। वास्तव में मैं कह सकता हूँ कि अगर कभी कुछ गलत हुआ तो इसका कारण ये नहीं होगा कि हमारा संविधान खराब था, बल्कि इसका उपयोग सही ढंग से नहीं हुआ। अंबेडकर ने भारत के संविधान के अनुच्छेद 370 का विरोध किया, जिसने जम्मू कश्मीर राज्य को विशेष दर्जा दिया और जिसे उनकी इच्छाओं के खिलाफ संविधान में शामिल किया गया। उन्होंने कहा था कि कश्मीर को विशेष दर्जा देने के हिमायती चाहते हैं कि भारत उनकी रक्षा करे, उनके लिए सड़कों का निर्माण करे, अनाज की आपूर्ति करे, कश्मीर को समान दर्जा दे, लेकिन अन्य भारतीयों को कश्मीर में कोई अधिकार न मिले। अगर मैं इस प्रस्ताव को सहमति देता हूँ तो कानून मंत्री के रूप में भारत के हितों के खिलाफ एक विश्वासघात होगा। अंबेडकर वास्तव में समान नागरिक संहिता के पक्षधर थे। अंबेडकर का भारत आधुनिक वैज्ञानिक सोच और तर्क संगत विचारों का देश होता। उसमें पर्सनल कानून की कोई जगह नहीं थी। संविधान सभा में बहस के दौरान बाबा साहब अंबेडकर ने एक समान नागरिक संहिता को अपनाने की सिफारिश करके भारतीय समाज में सुधार करने की अपनी इच्छा भी प्रकट की। अंबेडकर विदेश से अर्थशास्त्र में डॉक्टरेट की डिग्री लेने वाले पहले भारतीय थे। उनका मानना था कि औद्योगिकीकरण और कृषि विकास से भारतीय अर्थव्यवस्था में वृद्धि लाई जा सकती है। उन्होंने भारत में प्राथमिक उद्योग के रूप में कृषि में निवेश पर भी बल दिया। अंबेडकर एक महान अर्थशास्त्री थे। भारतीय रिजर्व बैंक की परिकल्पना उनके विचारों पर आधारित थी, जो उन्होंने हिल्टन यंग कमीशन को दिए थे। अंबेडकर अपने जमाने में भारत के सबसे पढ़े लिखे व्यक्तियों में से एक थे। उन्होंने मुंबई के मशहूर एल्फिस्टन कॉलेज से बीए की डिग्री ली। बाद में उन्होंने कोलंबिया विश्वविद्यालय और लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से पीएचडी की डिग्री प्राप्त की।
अंबेडकर को शुरू से ही पढ़ने लिखने का शौक था। उनके पास बेशकीमती किताबों का बेहतरीन संग्रह था। मशहूर किताब इनसाइड एशिया के लेखक जॉन गुंथेर ने लिखा कि 1938 में जब राजगृह में अंबेडकर से उनकी मुलाकात हुई तो उनके पास 8000 किताबें थीं और जब उनका निधन हुआ तो यह संख्या बढ़कर पैंतीस हजार हो चुकी थी। खराब होते स्वास्थ्य और लगातार काम ने अंबेडकर को तोड़कर रख दिया। अपनी अंतिम पांडुलिपि भगवान बुद्ध और उनका धम्म को पूरा करने के तीन दिन के बाद 6 दिसंबर 1956 को डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर का दिल्ली में अपने निवास स्थान पर ही महापरिनिर्वाण हो गया। 1990 में बाबा साहब को भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया।
देवेंद्र जी, जहाँ पर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को शिक्षा ग्रहण करने के दौरान अस्पृश्यता और असमानता का जो है सामना करना पड़ा, लेकिन एक जो है भाग्यशाली बात लगातार उनके साथ ये जुड़ी रही कि उनको उतना सहयोग भी मिला। उनको एक ब्राह्मण टीचर ने अपना उपनाम दिया, फिर बाद में उनको विदेश में उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए महाराजा गायकवाड़ का सहयोग प्राप्त हुआ। तो साथ साथ चलती रही विरोध भी और सहयोग भी।
समाज में दोनों शक्तियाँ होती हैं, नेगेटिव पॉजिटिव।
जी।
और बाबा साहब का एक विचार हमेशा रहा है, अगर उनके जीवन से हमें कुछ सीखना है तो ये सीखना चाहिए कि दोनों शक्तियों के बीच में बैलेंस कैसे बनाना है। ये उनका सबसे बड़ा व्यक्तित्व था। बाबा साहब को कहीं भी किसी से भी कोई आ, किसी तरह का घृणा शब्द उनमें नहीं था, और यही कारण था कि उस समय के जितने भी विद्वान लोग थे वो उनको पसंद करते थे। आप डॉक्टर अंबेडकर म्यूजियम में जाएंगे तो मैंने पूरा लिस्ट लगा रखा है उनकी फ़ोटो सहित कि किन कौन कौन ऐसे लोग थे जो दूसरे समाज से या दूसरी हायरार्की कास्ट में ऊपर होने के बावजूद बाबा साहब की मदद करी। गुरुजी अर्जुन केलुस्कर का नाम मैं लेना चाहूँगा, जो इतने प्रभावित हुए उनसे कि उन्होंने सोचा कि इस बच्चे की शिक्षा को आगे बढ़ाना चाहिए। जिन्होंने अपना नाम दिया अंबेडकर, उनको आम्बेकर, वो अम्बावाड़ेकर से अंबेडकर बनाया, वो भी ब्राह्मणी शिक्षक थे। और बल्कि उनकी तो कहानियाँ ये भी हैं कि वो उनको खाना भी खिलाया करते थे अपने घर से लाके। तो दोनों ने ही जब उन्होंने अपना स्कूली शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा पूरी की और जब उन्हें लगा कि अब इस बच्चे को और मदद चाहिएगी, तब वो बड़ौदा महाराज के पास जाते हैं उनके पिताश्री को लेके कि इनके बच्चे को हमें वो चाहिए, टैलेंटेड बच्चा है और उसको आगे बढ़ने के लिए। तो समाज में ऐसा नहीं है कि विद्वेष फैला हमेशा से ही रहा है, हर तरह के वो लोग थे। गायकवाड़ साहब ने भी उनको मुंबई के एल्फिंस्टन स्कूल में पहले और फिर कॉलेज में जाने के लिए छात्रवृत्ति प्रदान कर दी और उन्होंने छात्रवृत्ति लेकर आराम से पढ़ाई शुरू कर दी और एल्फिंस्टन कॉलेज से ही उन्होंने अपना ग्रेजुएशन भी किया और स्कूल से अपना मैट्रिकुलेशन किया। अपने समाज के पहले मैट्रिकुलेशन हुए। उस जब उन्होंने मैट्रिक पास किया तब दादा केलुस्कर ने फिर उनको एक सभा बुला के और एक बुक प्रदान करी, बुद्ध और उनका चरित्र। अब देखिए, हम जो विद्वेष फैलाया गया या जो समाज में एक संदेश दिया गया, मैं सारे समाज को आपके माध्यम से पूरे देश को ये संदेश देना चाहता हूँ कि दो चीज़ों में आप फ़र्क देखिए। बाबा साहब का परिनिर्वाण होता है 1956 में और माननीय लाल कृष्ण आडवाणी जी के कहने पर 1990 में भारत रत्न दिया जाता है। जब मैं दिल्ली विश्वविद्यालय में पढ़ा रहा था और जब मुझे बोला गया कि आपको बाबा साहब के लिए ये काम करना है, तो 2014 में एक सरकार आती है। मैं किसी सरकार की तारीफ़ नहीं कर रहा, लेकिन मैं एक डिफरेंस बता रहा हूँ। 2014 में एक सरकार आती है और आते ही एक 27 साल से फाइल पड़ी हुई को उठा के बोलते हैं कि ये बजट है और ये काम तुरंत शुरू हो जाना चाहिए। और भाषण में प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि इससे बड़ा अनटचेबिलिटी का एग्जाम एग्जाम्पल नहीं है कि 27 साल तक एक फाइल को छुआ ही नहीं। तो जितने भी कार्य और जितने भी महान कार्य बाबा साहब के जीवन में हुए हैं और जिनसे उनके जीवन को एक गति, एक दिशा, एक प्रेरणा मिली, वो सारे ऐसे लोग थे जो दूसरे समाज से ही थे और समाज के उच्च वर्ग से जिस जो विद्वेष फैलाए गए कि ये लोग तो पसंद ही नहीं करते, घृणा पैदा करते हैं, उन्हीं लोगों ने बाबा साहब को बनाया, आगे बढ़ाया और समाज में सुधार के लिए तैयार किया।
जी जी जी। और कहीं ना श्री प्रकाश जी, बाबा साहब अंबेडकर का ये भी कहना था कि ये अस्पृश्यता कुछ ही बरसों पहले जो है हमारे समाज में समाहित हुई है, विचार में समाहित हुई है। अगर डेढ़ दो हजार बरस पूर्व देखें तो अस्पृश्यता, असमानता का कोई शब्द ही नहीं था भारत की सभ्यता में या फिर यहाँ की यहाँ के संस्कारों में।
देखिए, बाबा साहब को <clears throat> मैं सामान्यतः कहता हूँ समग्रता में पढ़ने की ज़रूरत है। बीच में कुछ व्यवधान आए, उनकी एक जो थीसिस है प्रॉब्लम ऑफ रुपीज़, उसका सौ साल पूरा हो रहा है। पूरे देश को उसको पढ़ना चाहिए, उस पर विमर्श खड़े करने चाहिए और जब उसको पढ़ेंगे तो हमें मिलेगा कि उन्होंने शहरीकरण के लिए, पुनर्वसन के लिए, माइग्रेशंस के लिए, कृषि में किस तरह से निवेश बढ़ाया जाए, इसके लिए बहुत ही परखपूर्ण बातें कही हैं जिसका समाज और नीति निर्माता उपयोग कर सकते हैं। तो आपके माध्यम से पुनः एक बार मैं कहना चाहता हूं कि प्रॉब्लम ऑफ रुपीज़ को बार-बार पढ़ना चाहिए और उससे देश और समाज के लिए हासिल करना चाहिए। जहाँ तक अस्पृश्यता का सवाल है, हम सामान्यतया बाबा साहब की एक पुस्तक एनिहिलेशन ऑफ कास्ट की बात करते हैं। उनकी दूसरी पुस्तक who are Shudras, शूद्र कौन है, इसको भी साथ-साथ पढ़ना चाहिए। जब हम दोनों ग्रंथ साथ पढ़ेंगे तो हमें ये पता लगेगा कि किस तरह से ये अस्पृश्यता धीरे-धीरे हमारे समाज में आई। निसंदेह यह समाज समतामूलक समाज रहा है। अहम ब्रह्मास्मि में विश्वास करने वाला, एक दूसरे में दैव सत्ता को देखने वाला समाज रहा है। यहाँ पर छुआछूत के लिए कोई स्थान नहीं था। जो समाज की संकल्पना है वो कर्म आधारित संकल्पना थी, शिल्प आधारित संकल्पना थी। इसमें छुआछूत एक बुराई के रूप में मध्यकाल के दौरान पैदा हुई।
जी, और देवेंद्र जी, सबसे बड़ी बात यह है कि संविधान के माध्यम से डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने जो दबे कुचले दलित समाज के हमारे भाई बहन थे, उनको समानता का अवसर प्रदान करने के लिए आरक्षण का प्रावधान उसमें लागू किया गया। लेकिन स्वयं बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के पास बत्तीस डिग्रियां थी। शायद किसी एक व्यक्ति के पास भारतवर्ष में सर्वाधिक डिग्री अगर किसके पास थी तो वो थे बाबा साहब भीमराव अंबेडकर। लेकिन उनको कोई आरक्षण प्राप्त नहीं था। उन्होंने बिना आरक्षण के और तमाम विरोधों के और अस्पृश्यता के भी उन्होंने बत्तीस डिग्रियां अपने जीवन काल में अर्जित की। ये कितना बड़ा एग्जाम्पल, उदाहरण है शिक्षा के प्रति उनके लगाव का।
शिक्षा ग्रहण करने के लिए किसी भी तरह की ऐसी व्यवस्था की आवश्यकता नहीं है जो ज़बरदस्ती थोप दी जाए। प्रतिबिंब जी, जो आपने कहा बहुत सही कहा। मैं एक अध्ययन कर रहा हूँ आजकल, राइज ऑफ दलित्स अब्रोड, और जब मेरे पास डेटा आता है तो इतना स्टार्टलिंग डेटा है, क्योंकि विदेशों में तो कोई रिजर्वेशन दिया नहीं गया था।
जी।
उन लोगों ने, ऐसे लोग हैं वो, मैं आपको दुबई का एग्जाम्पल देता हूँ एक, जिस जहाँ पर एक दलित का एग्जाम्पल, वो भी एक बंदा अपने घर से सिर्फ इतना पैसा जुटा के जाता है कि वो किसी तरह पहुंच जाए।
जी,
फर्स्ट जनरेशन की, मैं कोई सेकंड थर्ड की बात नहीं कर रहा हूँ, जिनसे मेरा साक्षात्कार हुआ।
और उन्होंने वहाँ जाके जी तोड़ मेहनत करी। आज वही व्यक्ति दुबई में ट्रक की एजेंसी चलाता है, मतलब उनके पास शोरूम्स हैं ट्रक्स के पूरी दुबई में, और बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, करोड़ों के व्यक्ति हैं।
जी।
किस बात से हासिल हुआ है? सिर्फ उनको अपनी मेहनत से। तो मेरा कहना यह है कि जितने लोग, देखिए हम अपने घरों को लेते हैं, घरों में माँ बाप अगर एक बच्चा कमज़ोर होता है तो उसको एक एक हद तक एक सहारा देते हैं कि चलो थोड़ा सा आगे बढ़ जाए। यही व्यवस्था बाबा साहब ने भी करी थी, लेकिन उसको अन्यथा लेके उसको गंवाया ना जाए, मेरा ये कहना है, जो कि बाबा साहब ने तो नहीं लिया ये, उन्होंने तो अपने दम पे, देखिए जब एलएसई की बात करूं मैं तो एलएसई में अमेरिका से प्रोफेसर ने लिखा कि इनका एडमिशन एलएसई में हो जाए।
जी।
एलएसई का ये एक वो था उस समय कायदा कि एलएसई में किसी भी तरह के एडमिशन के लिए वहाँ पर पहले टेस्ट होते थे, सब होते थे, उसके बाद एडमिशन मिलता था। लेकिन डॉक्टर अंबेडकर को एलएसई में बार एट लॉ के लिए इन्वाइट किया गया था एंड he topped LSE. तो आपने सही कहा कि उन्होंने जो डिग्रियां हासिल करी है ना, वो किसी ऐसी व्यवस्था के तहत नहीं थी, वो तो अपना एक लगन, मेहनत और अपने आप को उस दिशा में ले जाने के लिए वो दृढ़ संकल्प थे। उस संकल्प से उनको सिद्धियां प्राप्त हुई जो आज तक उनका लोहा मानते हैं लोग।
जी जी प्रकाश जी, ये सबसे बड़ी बात यह है कि उन्होंने तो जो है लगातार शिक्षा अर्जित की और बत्तीस डिग्रियां अपने जीवन काल में उनको प्राप्त हुई, लेकिन उनका समाज के जो दबे पिछड़े कमज़ोर वर्ग के लोगों लोग थे उनसे भी लगातार यही आग्रह रहता था कि आप शिक्षा की ओर जाएं, शिक्षित हों, शिक्षा ही आपको समाज में एक मुकाम दिलवा सकता है। उसका कितना असर हुआ?
देखिए, बाबा साहब कहा करते थे कि शिक्षा शेरनी का दूध है, जो पिएगा वह बहुत आगे जाएगा।
जी,
तो बाबा साहब का एक एक कार्य प्रेरणास्पद है। उन्होंने गुरदासपुर की सभा में बोलते हुए कहा था कि आपको कोई ऊपर उठाने के लिए खींचने नहीं आएगा, आपको स्वयं प्रयास करना है कि आप आगे बढ़ सकें, और शिक्षा उसमें सबसे बड़ा माध्यम है। और आप देखें, ये शिक्षा ही थी जिसने बाबा साहब को बाबा साहब बनाया। उनको साठ संविधानों का अध्ययन किया हुआ गया किया था, उसका ज्ञान था, और इसी नाते जब भारत का संविधान बन रहा था तो वो इतना बड़ा योगदान कर पाए। तो अगर स्वयं शिक्षित नहीं होते तो शायद इतना बड़ा कार्य वो समाज के लिए, देश के लिए नहीं कर पाते। और एक बात मैं यहाँ ज़रूर कहना चाहता हूँ कि जिस तरह की शिक्षा उन्होंने हासिल की थी, वो चाहते तो कोई भी बड़ी सरकारी नौकरी हासिल कर सकते थे। ब्रिटिश सरकार स्वयं उनको बॉम्बे हाई कोर्ट का न्यायाधीश बनाना चाहती थी। कई प्रलोभन भी दिए गए, अच्छी सैलरी के प्रलोभन भी दिए गए, लेकिन बाबा साहब ने ये महसूस किया कि अगर मेरे जैसे शिक्षित व्यक्ति के साथ समाज में इस तरह का छुआछूत का व्यवहार हो सकता है बहुत सूटेड बूटेड, बहुत हैंडसम आदमी थे। उसके बावजूद भी अगर मेरे साथ इस तरह का व्यवहार हो सकता है तो ये जो समाज कम पढ़ा लिखा समाज है, शोषित है, वंचित है, जिसको अवसर नहीं मिल रहे हैं, तो फिर इसके लिए कार्य कौन करेगा? तो उन्होंने अपना समग्र पूरा जीवन उस समाज के कल्याण में लगाया। आज समाज की जिम्मेदारी बनती है कि वो स्वयं प्रयास करके आगे बढ़े और जो रास्ते बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने समाज के लिए, देश के लिए दिखाए हैं, उन पर चले। और बाबा साहब वर्तमान समय में अगर देखें तो बाबा साहब आज एक विचार के रूप में स्थापित हैं, एक शक्ति के रूप में स्थापित हैं, एक प्रवाह के रूप में स्थापित हैं। आज कोई राजनीति बाबा साहब के बगैर संभव ही नहीं है। तो आप सोचिए कि एक व्यक्ति जो अभाव से शुरू होकर के स्वयं को उत्कर्ष पर ले गया, समाज को उत्कर्ष के लिए प्रेरित किया, आज वह सबसे ऊपरी दर्जे को हासिल करके महामानव के रूप में, यूनाइटेड नेशंस ने उनको महामानव की संज्ञा दी, महामानव के रूप में स्थापित है। आज समग्र को वह प्रभावित कर रहे हैं। तो ऐसे बाबा साहब का अध्ययन ईमानदारी से करना चाहिए, उनसे सीखना चाहिए, उनके जीवन के तमाम प्रेरक प्रसंग हैं, उन सबसे हम सबको प्रेरणा लेनी चाहिए।
जी जी देवेंद्र जी, आपने जिक्र किया कि 27 बरस तक एक फाइल जो है धूल में पड़ी रही। 2014 में उस फाइल का भी जो है समय बदला और वो झाड़ पहुंच के जो है उसको सही किया गया और एक आदेश जारी किया गया और एक रिकॉर्ड टाइम में अंबेडकर सेंटर का निर्माण हुआ। अब उस सेंटर में किस प्रकार के कार्यक्रम हुआ करते हैं, एक बात। दूसरी बात, प्रधानमंत्री ने ये पहल की और वो सेंटर जो है मूर्त रूप में सबके सामने आया। इस बीच प्रधानमंत्री ने एक बात कही थी कि अगर आ, मेरे जैसा गरीब घर का एक आ, बच्चा देश का प्रधानमंत्री बन पाया है तो कहीं ना कहीं उसके पीछे अगर किसी शक्ति ने कार्य किया है तो वो हैं संविधान निर्माता बाबा साहब भीमराव अंबेडकर। इस बात में कितनी सच्चाई है?
देखिए, अभी आ, सर ने बोला और प्रतिबिंब जी आ, ये तो जानते हैं, ये तो उस सब के पीछे रहे हैं बनाने में प्लान, तो आ, सारी प्रेरणा इनकी है उसके पीछे, उस कमेटी में रहे। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब प्रधानमंत्री जी ये बोलते हैं ना कि मेरा जो आज का जो आ, मेरे पास जो कुछ है उसके पीछे इस तरह के लोगों का हाथ है या ये संविधान का हाथ है, तो इसमें पूरी तरह सच्चाई है। आप देखिए, जब नए भारत की बात करते हैं प्रधानमंत्री जी तो भूखमरी, गरीबी ये सब मिटाने की समानता, जाति व्यवस्था को ख़त्म करने की बात करते हैं, महिलाओं को समान अधिकार देने की बात करते हैं। इन सब का जिक्र बाबा साहब ने बहुत पहले कर दिया था।
और बाबा साहब ने एक नए भारत के निर्माण की नींव रखी, जिसको आते ही प्रधानमंत्री जी ने जो अपना पहला एजेंडा लिया कि हम एक नए भारत का निर्माण करेंगे और उस नए भारत में ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। दूसरी बात, जब हम समरसता की करते हैं कि हम किस तरह से समाज में समानता समरसता लेके आए, वो बात बाबा साहब बहुत दिनों से कर रहे थे। जब से वो कोलंबिया से वापस आए, जब उनको समझ आया कि मुझे समाज के लिए काम करना है, और बड़ौदा से जब उनका उसमें से पारसी जो धर्मशाला थी उसमें से सामान फेंक दिया गया 1917 में, तब उन्होंने निर्णय लिया था, जैसे अभी सर बता रहे थे कि he was fair in complexion, उनका रंग अच्छा था, कद अच्छा था, एजुकेशन अच्छी थी, उसके बावजूद अगर कोई भेदभाव हुआ तो उन्होंने सोचा कि जो लोग दबे कुचले हैं, गरीब, उनका क्या हाल होगा। उस बात को प्रधानमंत्री जी ने आते ही उठाया और जो डिजिटल इंडिया की कल्पना की गई उसका सिर्फ एक ही वो था प्रधानमंत्री जी का मंतव्य कि डिजिटल इंडिया के माध्यम से जिनको जो फायदा पहुंचना चाहिए वो शत प्रतिशत पहुंचे। क्योंकि पिछले प्रधानमंत्रियों ने ये माना था कि जब रुपया चलता है तो दस पैसा पहुंचता है बाद में, लेकिन डिजिटल इंडिया के माध्यम से हमारे सरकार ने ये पूरा इंश्योर किया कि अब पैसा जितना जिसका जाना चाहिए वो डायरेक्ट ट्रांसफ़र होकर उतना पहुंच जाता है। क्या ये कम बड़ा अचीवमेंट था? क्या ये बाबा साहब के सपनों को पूरा करने की तरफ कदम नहीं थे? तो इसमें कहीं कोई दो राय ही नहीं है। और इतना बड़ा जब आप अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर की बात करते हैं उस फाइल की, तो ये निर्णय ले ले लिया वो नहीं, उस निर्णय के आगे की कार्रवाई देखिए। प्रधानमंत्री जी ने जब विजन दिया उसका और जब आ, हमें बताया गया।
जी, हम जैसे कि हम कह रहे थे कि संसद के तत्वाधान में एक वृहद कार्यक्रम हो रहा है बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जयंती का, और आपको सीधी तस्वीरें वहां से दिखा रहे हैं। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का एक स्टैचू वहां पर स्थापित है और हम बता दें कि प्रधानमंत्री पहुंच चुके हैं कार्यक्रम स्थल पर, उपराष्ट्रपति भी पहुंच चुके हैं। अब बहुत जल्द कार्यक्रम विधिवत रूप से प्रारंभ होने वाला है। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, Sansad TV पर लाइव तस्वीरें आ रही हैं और संसद के तत्वाधान में ही बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जन्म जयंती का एक वृहद समारोह आयोजित किया जा रहा है। श्री प्रकाश जी, यहाँ पर देवेंद्र जी ने कहा कि काफ़ी कुछ जो है सहभागिता अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर के निर्माण में आपने भी निभाई है। क्या उसके पीछे क्या सोच क्या थी, विचार क्या क्या कार्य कर रहा था इस केंद्र को स्थापित करने के पीछे?
एक बात <clears throat> देवेंद्र ने बड़ी खूबसूरत कही थी, वो ईर्ष्या नहीं करते थे। तो मैं आपसे आपके माध्यम से साझा करूँ। बाबा साहब ने कभी किसी व्यक्ति की आलोचना नहीं की, किसी व्यक्ति में कमी नहीं ढूंढी। अगर उन्होंने कोई कमी ढूंढी तो संस्था और व्यवस्था में ढूंढी। तो एक बात ही मैं अंडरलाइन करना चाहता था। जहाँ तक इंटरनेशनल सेंटर का सवाल है, मुझे सौभाग्य मिला उसकी कंटेंट कमेटी में काम करने का, मुझे सौभाग्य मिला जो उसकी कंस्ट्रक्शन रिव्यू कमेटी में सदस्य रहने का, और मुझे सौभाग्य मिला उस वक्त तमाम अधिकारी जो उस काम को पूरा कर रहे थे उनसे बातचीत करने का। कभी उन्हें भी कुछ लगता था तो वो भी पूछ लिया करते थे, जहां हमें उचित लगता था हम भी सलाह मशविरा कर लेते थे। मैं उन दिनों बाबा साहब अंबेडकर पर आईआईपीए की एक चेयर थी, उसका चेयर प्रोफेसर था, उस नाते भी ये जिम्मेदारी मुझे मिली थी। देखिए, बाबा साहब की संकल्पना को मूर्त स्वरूप देने का कार्य वही व्यक्ति कर सकता है जो बाबा साहब को जी रहा हो। और मैं कह सकता हूं कि माननीय प्रधानमंत्री जी बाबा साहब के आदर्शों को, उनके विचारों को जीते हैं और उस समाज के संरक्षण के लिए, उसके संवर्धन के लिए प्रतिपल तत्पर रहते हैं।
जी जी, हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे।
और
उससे पहले हम बता दें कि संदेश प्रेषित किया है राष्ट्रपति ने, उपराष्ट्रपति ने इस आ, महान अवसर पर। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने संविधान के शिल्पकार बाबा साहब भीमराव रामजी अंबेडकर के जन्मदिवस के अवसर पर सभी देशवासियों को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। राष्ट्रपति ने अपने संदेश में कहा है कि ज्ञान के प्रतीक और विलक्षण प्रतिभा के धनी डॉक्टर अंबेडकर ने एक शिक्षाविद, न्यायविद, अर्थशास्त्री, राजनेता और समाज सुधारक के रूप में प्रतिकूल परिस्थितियों में भी राष्ट्र के कल्याण के लिए निरंतर संघर्ष किया और ज्ञान की अलख जगाई। राष्ट्रपति ने आह्वान किया कि हम सब बाबा साहेब के आदर्शों और जीवन मूल्यों को अपने जीवन में अपनाने का संकल्प लें और समता मूलक और समृद्ध राष्ट्र बनाने की दिशा में आगे बढ़ते रहें। डॉक्टर बी आर अंबेडकर की जयंती पर उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने भी उन्हें याद किया है। उपराष्ट्रपति ने उन्हें श्रद्धांजलि देते हुए अपने ट्वीट संदेश में कहा है कि बाबा साहेब कानून के शासन के रक्षक, न्याय के लिए एक अथक वकील और सभी के लिए समान अधिकारों के अथक समर्थक थे। बाबा साहब की दृष्टि और आदर्श भारत के जीवंत लोकतंत्र के लिए हमेशा प्रासंगिक और प्रेरणा है। वो एक प्रखर बुद्धिजीवी, कानूनी दिग्गज, समाज सुधारक और सच्चे राष्ट्रवादी थे। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने सामाजिक बदलाव के प्रणेता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती पर उन्हें नमन किया। लोकसभा अध्यक्ष ने अपने ट्वीट संदेश में कहा कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने समानता, स्वतंत्रता, न्याय और बंधुत्व के मूल्यों को बढ़ावा देते हुए संपूर्ण विश्व को प्रेरणा देने वाले संविधान की रचना की। भारत तथा भारतीयों के प्रति उनका योगदान वंदनीय है।
युग पुरुष बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती पर उन्हें कोटि कोटि नमन। संपूर्ण देशवासियों को शुभकामनाएं। भारत रत्न बाबा साहब अंबेडकर सामाजिक बदलाव के सशक्त प्रणेता थे। उन्होंने देश में सामाजिक स्वतंत्रता और सामाजिक न्याय के लिए अपना जीवन समर्पित किया। बाबा साहब ने हर व्यक्ति को समान अधिकार, न्याय का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, पूजा पद्धति का अधिकार, और इसीलिए भारत के संविधान के निर्माण के समय ही बाबा साहब ने सामाजिक न्याय के सिद्धांत को सर्वोपरि रखा। और आज दुनिया का सबसे बड़ा संविधान भारत का है और संविधान भारत के लिए हमेशा प्रेरणा का स्रोत है, मार्गदर्शन की भूमिका निभाता है। बाबा साहब का संविधान सभा में भी विशेष रूप से योगदान था। वे संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। उन्होंने अपने ज्ञान और विद्वान से दुनिया में सर्वोत्तम संविधान भी बनाया और एक ऐसे संविधान बनाया जिसमें स्वतंत्रता, समानता, न्याय, बंधुत्व के आदर्श हैं। व्यक्ति के अधिकार का सवाल हो, मूल कर्तव्यों का सवाल हो, शासन के नीति निर्देशक के तत्व का सवाल हो, ये सब उन्होंने संविधान निर्माण के समय उस संविधान के अंदर विशेष रूप से कि भारत का संविधान आने वाले समय में देश के लिए मार्गदर्शन की भूमिका होगा।
जी हाँ, सीधा लेकर चलते हैं आपको। जैसा मैंने कहा कि संसद के तत्वाधान में एक विशिष्ट कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। आप देख सकते हैं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति कार्यक्रम स्थल पर पहुँच चुके हैं। अब श्रद्धा सुमन अर्पित किए जाएँगे। सीधी तस्वीरें आप देख सकते हैं। पुष्प माला राष्ट्रपति के हाथ में और अर्पित की भारत रत्न बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को। पूरा देश आज जन्म जयंती मना रहा है संविधान निर्माता बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की। राष्ट्रपति नमन करते हुए, उनको याद करते हुए आप देख सकते हैं। अब धर्म गुरुओं से भेंट करती हुई राष्ट्रपति।
तो
और लगातार शैलेंद्र मिश्र हमारे साथ जुड़े। शैलेंद्र, ये तस्वीरें।
आप प्रधानमंत्री भी, आप उपराष्ट्रपति जी भी आपको नजर आएंगे और प्रधानमंत्री जी ये स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। आप प्रधानमंत्री जी जिनका अभी जिक्र कर रहे थे कि प्रधानमंत्री जी ने कहा था, पुष्प अर्पित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की विशाल चित्र के समक्ष उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति विचार करते हुए, आपस में चर्चा करते हुए और प्रधानमंत्री अब भेंट करते हुए बौद्ध भिक्षुओं से हमने कहा कि अपने जीवन काल में अंतिम चरण में जब थे तो बौद्ध धर्म स्वीकार किया था बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने। और ये वृद्ध चित्र बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का। आज पूरा राष्ट्र बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को याद कर रहा है, याद कर रहा है उनके प्रयासों को, याद कर रहा है उनके त्याग को, याद कर रहा है संविधान निर्माण में उनके योगदान को, और याद कर रहा है कि किस तरीके से समानता का सूत्रधार वो बन पाए अपने जीवन काल में अथक परिश्रम से, अथक प्रयास से। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, Lok Sabha अध्यक्ष अभी टेलीविज़न स्क्रीन पर आपको नजर आ रहे थे। और ये मूर्ति बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जो परिचायक है हमारे लोकतांत्रिक मूल्यों का, समानता का। उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री आपको अभी अपने टेलीविज़न स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। खड़गे साहब, कांग्रेस के नेता सोनिया गांधी जी, विपक्ष के भी तमाम गणमान्य व्यक्ति इस विशिष्ट अवसर पर इस कार्यक्रम में सहभागिता निभा रहे हैं। मंत्रिमंडल के अन्य सदस्यों से भेंट करते हुए, अन्य विशिष्ट गणों से भेंट करते हुए प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति सबसे भेंट करके आगे बढ़ते हुए प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी, Rajyasabha के सभापति और देश के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ भी आपको नजर आ रहे थे टेलीविज़न स्क्रीन पर। आपने एक बात कही थी श्री प्रकाश जी, वो चूंकि हम लोग संदेश प्रेषित कर रहे थे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और Lok Sabha अध्यक्ष का, आ, देख सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सभा स्थल से बाहर जाते हुए, उपराष्ट्रपति भी उनके साथ साथ हैं। आ, आपने कहा कि प्रधानमंत्री ने जो है बहुत बड़ा निर्णय लिया इस अंतर्राष्ट्रीय अंबेडकर सेंटर को स्थापित करने का, लेकिन आपने साथ में एक बात और भी जोड़ी। आपने कहा कि वो कदम ऐसा ही व्यक्ति ले सकता था जो अंबेडकर जी के विचारों को अपने जीवन में उतारता है, उनको बाकायदा जिया करता है।
देखिए, मैं <clears throat> मेरा मानना है और मेरा ही क्या समाज का भी मानना है कि जिस व्यक्ति ने वो दर्द झेला हो, वो अभाव झेला हो, उन परिस्थितियों को महसूस किया हो, समाज की कुरीतियों के बारे में समझ बनाई हो, वही इन सभी समस्याओं के निराकरण में अपनी भूमिका निभा सकता है। और सौभाग्य से हमारे पास इस वक्त ऐसा प्रधानमंत्री है जिसका बचपन भी अभाव में ही बीता और उस अभाव से निकल करके उन्होंने बड़ा मुकाम हासिल किया है। तो इस नाते मैं उनको जोड़ रहा था उस दृष्टि से। एक बात मैं माननीय Lok Sabha अध्यक्ष के संबोधन के बीच से ही आप सभी के माध्यम में से रखना चाहता हूँ। समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व, ये तीन शब्द बहुत महत्वपूर्ण हैं और राजनीतिक विमर्श कई बार इन तीन शब्दों के इर्द गिर्द घूमता है। बाबा साहब को ये शब्द बहुत प्रिय थे, लेकिन बाबा साहब बड़ी खूबसूरत बात कहते हैं जिसकी तरफ अकादमिक जगत ने ध्यान नहीं दिया, जिस पर बहुत विमर्श हुआ नहीं। बाबा साहब कहते हैं, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का यह विचार मैंने फ्रांस की क्रांति से नहीं लिया है। मैंने ये शब्द, ये प्रेरक शब्द महात्मा बुद्ध से लिए हैं। तो हम सबको सोचना चाहिए कि जो अकादमिक जगत में एक विमर्श चलता है कि यूरोपीय सभ्यता के चलते या यूरोप के चलते समानता, स्वतंत्रता जैसे शब्द हमारे व्यवहारिक जीवन में आए, यह गलत है। बाबा साहब को पढ़ेंगे तो बाबा साहब बहुत स्पष्टता से कहते हैं, इन शब्दों का उल्लेख, इन शब्दों के लिए प्रयास महात्मा बुद्ध ने सदियों पहले भारतीय समाज में समाज सुधारक के रूप में किया है।
जी जी, महात्मा बुद्ध का बहुत प्रभाव था। अगर बात करें बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के जीवन की, उनके व्यक्तित्व की, उसकी एक वजह तो आपने बता दी है, उसके अतिरिक्त और क्या ऐसे आयाम थे या फिर क्या ऐसी खासियत थी महात्मा बुद्ध की जो उनको लगातार प्रेरित करती रही और इतनी प्रेरणा प्राप्त की आखिर में आखिर में कि वो जो है महात्मा बुद्धमय हो गए अपने जीवन के अंतिम काल में। देवेंद्र जी।
प्रतिबिंब जी, दो चीज़ें मैं बताना चाहूँगा, जिक्र करना चाहूँगा। एक तो सर ने बताया कि समता, स्वतंत्रता और बंधुत्व की जहाँ संस्कृति की बात आती है, तो हमें दो चीज़ों में डिफरेंस क्या भेद है ये पता कर लेना चाहिए, क्योंकि भारतीय संस्कृति जो है वो भेद से अभेद की तरफ बढ़ती रही है। क्योंकि भेद जो है वो प्राकृतिक है, हम आपस में एक दूसरे की शक्लें नहीं मिलती हैं, रंग नहीं मिलते हैं, हम अलग अलग जगह पे रहते हैं, तो भेद प्रकृति का नियम है। उस भेद को नोट करके हमारे ऋषियों ने, मनीषियों ने ये एक विचार किया कि हमें अगर एक साथ रहना है और प्रगति करनी है, मानवता को बचाना है, मानवता को उन्नति की तरफ लेके जाना है और मन मस्तिष्क को उन्नत करना है, तो हमें अभेद की तरफ बढ़ना होगा। जब हम अभेद की तरफ बढ़ते हैं तो हमें आ, हमारे जो समाज हैं या हमारी जो सामाजिक व्यवस्था है उनमें दो चीज़ें देखते हैं। एक को हम कहते हैं यूनियन, जिसको संघ कहते हैं, और दूसरी ऑर्गेनाइजेशन जिसको संस्था कहते हैं। संस्थाएं और संघ जब बने तो संस्था में एक बात होती है कि उसमें एक हायरार्की होती है, एक बड़ा होगा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, कोई मैनेजिंग डायरेक्टर होगा, फिर मैनेजर होगा, फिर उससे छोटे हायरार्की में आते हैं, उनको सबको उनकी अपनी आइडेंटिटी दे दी जाती है। भगवान बुद्ध ने क्या किया कि उन्होंने संघ बनाए, संघ स्थापित किए, और संघ स्थापित करने के बाद संघ की एक आ, वो होती है आ, अपनी एक संरचना कि संघ में भेद नहीं होता है। तो जो भारतीय संस्कृति थी अभेद, भेद से अभेद की तरफ बढ़ने की, वो भगवान बुद्ध ने अपने संघ के माध्यम से पूरे संसार को ये संदेश दिया कि यहाँ पर कोई हायरार्की नहीं है, सब लोग एक ही रहेंगे और एक रहने के बाद सब एक ही विचार लेके आगे बढ़ेंगे ताकि सबकी समान उन्नति हो सके। वो बात बाबा साहब को इतनी अच्छी लगी और उन्होंने भारत को यूनियन ऑफ स्टेट बनाया। उसके बाद संविधान में भी उन्होंने ये नहीं कहा कि ये फेडरेशन होगा या ये यूनाइटेड स्टेट ऑफ इंडिया होगा, उन्होंने कहा कि India that is Bharat will be the union of state. क्योंकि मेरी समझ से उनको कहना था कि मेरी समझ से मैं किसी भी राज्य में भेद नहीं करूंगा, सबको समान अधिकार कर दूंगा। जो सर बात कर रहे थे कि वो 370 के पक्ष में थे ही नहीं कभी भी, कि एक राज्य को इतना विशेष दर्जा दे दिया जाए और बाकियों को हम वो रख दें। तो ये बात उनको अंदर तक छू गई कि मानवता का कल्याण अगर कहीं संभव है तो वो इस विचार के साथ ही संभव है।
शेख अब्दुल्ला साहब शायद जब उनकी भेंट हुई थी और उन्होंने कहा था कि 370 का प्रावधान होना चाहिए, विशेष दर्जा दिया जाना चाहिए, उन्होंने कहा कि अगर मैं ऐसा करता हूँ तो ये जो है पूरे देश के साथ एक ज़्यादती होगी और ये ज़्यादती मैं अपने जीवन काल में तो नहीं कर सकता हूँ। क्या ये बात सही है?
बिल्कुल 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 सही है। बाबा साहब शेख अब्दुल्ला साहब को नेहरू जी ने सलाह दी कि आप डॉक्टर अंबेडकर से मिलिए।
और इन प्रावधानों पर बात करिए तो डॉक्टर अंबेडकर से वो मिले और जो वो प्रावधान चाहते थे उसकी चर्चा उन्होंने की और बाबा साहब ने बहुत विनम्रता से उनको कहा कि यह संभव नहीं है और उन्होंने उस पूरी प्रक्रिया से स्वयं को अलग कर लिया। और इसी नाते आप देखेंगे कि 370 का जो प्रावधान, उस विशेष प्रावधान जो जम्मू कश्मीर प्रांत को मिला, उसमें बाबा साहब की कहीं पर भी सहमति नहीं थी, क्योंकि बाबा साहब का प्रारंभ से ही मानना था कि यह राष्ट्र की आकांक्षाओं के, संविधान की एक रूपता के विचार के विपरीत है। और इसलिए आपके माध्यम से पूरे देश को मैं साधुवाद देना चाहूँगा, इस सरकार को बधाई देना चाहूँगा कि उन्होंने 370 के जो कुछ प्रावधान विशेष दर्जा दे रहे थे उससे मुक्ति दिलाई और आज समरस समाज की स्थापना करने में जम्मू कश्मीर का जो क्षेत्र है वह एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। आप स्वयं सोचिए, वहीं पर वर्षों से रहने वाला जो समाज है वो अधिसूचित समाज नहीं था, वहाँ कोई रिजर्वेशन नहीं था। पूरे देश में वंचित बंधुओं के लिए, बहनों के लिए कार्य योजनाएं हैं जिसमें उनकी भागीदारी हो सकती थी। जम्मू कश्मीर में इसके लिए प्रावधान ही नहीं थे। जब से यह अंश हटाया गया है धारा 370 से, तब से समता मूलक समाज की स्थापना वहाँ हो रही है और तमाम विकासात्मक कार्य हो रहे हैं। तमाम सरकारी नौकरियों में अब आरक्षण के प्रावधान भी लागू हो रहे हैं।
जी, और हम लगातार प्रधानमंत्री का जिक्र भी कर रहे हैं और थोड़ी देर पहले हमने देखा प्रधानमंत्री कार्यक्रम स्थल पर पहुंचे थे, उन्होंने पुष्प अर्पित किए, श्रद्धा सुमन अर्पित किए, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को याद किया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने समाज के वंचित और शोषित वर्ग के सशक्तिकरण के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले बाबा साहब को अपनी उनकी जयंती पर नमन करते हुए एक वीडियो संदेश भी साझा किया है।
हम सभी बाबा साहब के जीवन संघर्ष से परिचित हैं। इतने संघर्षों के बाद भी बाबा साहब जिस ऊंचाई पर पहुंचे, वो हम सभी के लिए बहुत बड़ी प्रेरणा है। वो एक यूनिवर्सल विजन के व्यक्ति थे। बाबा साहब की विचारधारा के मूल में समानता अनेक रूपों में निहित है। सम्मान की समानता, कानून की समानता, अधिकार की समानता, मानवीय गरिमा की समानता, अवसर की समानता।
आज़ादी की लड़ाई में हमारे लाखों करोड़ों स्वाधीनता सेनानियों ने समरस समावेशी भारत का सपना देखा था। उन सपनों को पूरा करने की शुरुआत बाबा साहब ने देश को संविधान को देकर के की थी। आज उसी संविधान पर चलकर भारत एक नया भविष्य गढ़ रहा है, सफलता के नए आयाम हासिल कर रहा है। मैं कृतज्ञ राष्ट्र की तरफ से, सभी देशवासियों की तरफ से बाबा साहेब को आदरपूर्वक श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं।
समानता के सूत्रधार बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जयंती पर इस कार्यक्रम में लगातार हम बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के जीवन पर बात कर रहे हैं और यहाँ पर हम लोग समानता के सूत्रधार कार्यक्रम कर रहे हैं देवेंद्र जी। और समानता एक स्तर पर नहीं थी, समानता विभिन्न स्तरों पर मानते थे बाबा साहब भीमराव अंबेडकर और उसे प्रतिस्थापित करने का लगातार प्रयास भी अपने जीवन काल में उन्होंने किया। इसका जिक्र प्रधानमंत्री ने अपने इस संदेश में कर दिया। कितना महत्वपूर्ण संदेश।
जी। ये आ, उनकी जो फिलोसफी है उसकी आत्मा को प्रधानमंत्री जी ने बयान किया है। आप देखिए समानता के कितने पक्षधर थे। मैं एक एग्जाम्पल बताना चाहता हूँ आपके माध्यम से कि 1942 में हम उनके पहले के अगर जीवन को ना भी देखें तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब राजनीतिक जीवन असल में शुरू किया, जब उनको 1942 से और 42 सिक्स तक, 42 से 46 तक उनको मंत्रिमंडल में लिया गया वायसराय द्वारा, और उनको दिया गया कि आप आप फिलहाल हमारे मंत्रिमंडल में आइए और मंत्रिमंडल में आके लेबर मिनिस्ट्री संभालिए। उस समय भारतीय जो समाज में जो अंग्रेजों ने व्यवस्था कर रखी थी या जो था कि लिंग भेद काम कार्यस्थल पर भी किया हुआ था, और बाबा साहब को ये बात बहुत नागवार गुजरी कि एक व्यक्ति, एक महिला उतना ही काम करती है जितना पुरुष करता है, उससे ज़्यादा वो बल्कि अपने बच्चे को भी संभालती है।
ज़्यादा करती है,
उस उस बात को लेके उन्होंने लेबर के लिए जो लेबर लॉज बनाए, वहाँ पर कहा कि कोई भेद नहीं होगा, इक्वल वर्क इक्वल वेजेज होगा। कितनी अच्छी समानता की बात करी। दूसरी बात बोला उन्होंने कि जितने कार्य घंटे निर्धारित करे हुए हैं अभी वो मानवता के खिलाफ है, समानता के खिलाफ है। वो मैक्सिमम एक एक सप्ताह में 48 आवर्स होने चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए किसी भी हाल में। इसके बाद उन्होंने उनकी जो महिलाओं के लिए एक अलग से व्यवस्था करी कि अगर किसी महिला के पास छोटा बच्चा है तो उनको फीडिंग के लिए अलग जगह चाहिए, मैटरनिटी लीव का प्रावधान किया। समानता के पक्षधर इतने रहे थे कि उन्होंने ना केवल जातिगत जो भेदभाव और एट्रोसिटीज हो रही थी उसका विरोध किया, बल्कि संपूर्ण समाज में जो हमारी आधी आबादी है उसके लिए इतना काम किया कि वो संसद में भी उनके लिए लड़े थे। जो दूसरा एग्जाम्पल प्रधानमंत्री जी भी कई बार बोल चुके, सर भी बहुत सारे मंचों पे उसका वो कर चुके, हिंदू कोड बिल को जो लेके आए थे उसमें सिर्फ आधी आबादी को अधिकार देने के लिए और वो समानता लिंग भेद आधारित, जो लिंग आधारित भेदभाव थे उसको ख़त्म करने के लिए ही वो थे। तो प्रधानमंत्री जी ने बहुत सही तरीके से उनकी फिलोसॉफी, उनके दर्शन की आत्मा को बताया है इस अपने वक्तव्य में।
श्री प्रकाश जी, आप बाबा साहब भीमराव अंबेडकर महिलाओं के बारे में कहते थे कि कौन सा समाज कितना विकसित हुआ है, आ, इसको अगर इसका मापदंड तय करना है तो हमें उसमें देखना होगा कि उस समाज में स्त्रियों की स्थिति क्या है। कितना बड़ा सूत्र उन्होंने दिया कहीं ना कहीं विकास का।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, जिस बात को देवेंद्र जी कह रहे थे <clears throat> उसको मैं पुनः अंडरलाइन करना चाहता हूँ कि नारी शिक्षा को लेकर के, उनके कार्यस्थल पर दी जाने वाली सुविधाओं को लेकर के, कितने घंटे वो काम करेंगी उसको लेकर के, वेजेस को लेकर के, क्या-क्या सहूलियतें दी जा सकती हैं उसको लेकर के, जो बाबा साहब ने तत्कालीन परिस्थितियों में अंग्रेज सरकार के समय काम करते हुए, उनकी मंत्रिमंडलीय व्यवस्था में काम करते हुए किए, वो बहुत अतुलनीय कार्य हैं। <clears throat> अतुलनीय कार्य इसलिए हैं कि उन्हीं की व्यवस्थाओं का विरोध करना और उस विरोध से रास्ता निकाल करके एक नीति बना लेना और उस नीति का आज तक अनुसरण हो रहा है। आप देखिए, मैटरनिटी लीव का लाभ हमारी महिला शक्ति को प्राप्त होता है, वो आज इक्वल वेजेस का नियम है, काम के घंटे हैं, तमाम सुविधाएँ आज प्राप्त हो रही हैं। तो अगर एक मेव किसी को उसका श्रेय हमारे संवैधानिक यात्रा में दिया जा सकता है तो वो केवल और केवल बाबा साहब को दिया जा सकता है।
और सबसे बड़ी बात यह है कि हम बार बार अपने चित्रों में दिखा रहे हैं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को, जनजातीय क्षेत्र से आने वाली द्रौपदी मुर्मू जी स्वयं नारी हैं, स्त्री हैं। और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने संविधान में जो प्रावधान किए हैं महिलाओं के लिए, शायद वही एक कारण है कि देश के सर्वोच्च पद पर एक नारी, वो भी जनजातीय समुदाय से आने वाली नारी विराजमान है। देवेंद्र जी?
<laughs> जी बिल्कुल। आज बाबा साहब की आत्मा बहुत प्रसन्न हो रही होगी जब एक महिला शक्ति उनको पुष्प अर्पित कर रही है, उनको श्रद्धांजलि अर्पित कर रही है, उनको अपना सम्मान अर्पित कर रही है कि ये आपकी वजह से मैं आज इस स्थान पर पहुंची हूँ। और जो सर बात कर रहे थे कि उन्होंने जो किया महिलाओं के लिए वो अद्वितीय है, अतुलनीय है। उसी बात को लेके जब भारत सरकार ने निर्णय लिया कि महिलाओं की उन्नति हम कैसे करें, तो आपको प्रतिबिंब जी बार बार आपने भी इस चीज़ को बहुत बार दिखाया है, विभिन्न मंचों से भी दिखाया है और टीवी के माध्यम से भी, कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे जो अभियान चलाए गए हैं, उनका मूल उद्देश्य ही यही था कि अगर हमारे समाज में महिलाएं शिक्षित होती हैं और महिलाएं आगे बढ़ती हैं तो पूरा समाज आगे बढ़ता है। जो आपने अभी कहा कि महिलाओं की प्रगति किसी समाज की प्रगति को दिखाती है, ये बाबा साहब कहते थे। मैं 19 ये जो ये बात जो है उन्होंने 1942 में नागपुर के एक सम्मेलन में बोला था। और प्रधानमंत्री जी का और उनकी समानता एक और मैं बता रहा हूँ कि प्रधानमंत्री जी ने स्वच्छता का एक संकल्प लिया और पूरे देश को स्वच्छ बनाने के लिए सबसे आग्रह किया और स्वयं उसका एग्जाम्पल देते चले गए। ये बात 1932 में बाबा साहब ने नागपुर में महिलाओं के एक सम्मेलन में कही थी, दलित महिलाओं के में, कि आपको सबसे पहला काम ये करना है कि आपको स्वच्छ रहना है। क्योंकि बार बार एक बात आती थी कि अस्पृश्यता है समाज में, तो उन, उनको उन्होंने ये कहा कि भी देखिए सबसे पहला आप काम ये करिए कि स्वयं स्वच्छ रहिए ताकि आपके मन में स्वच्छ विचार आए, आपका परिवार, क्योंकि आप पूरे परिवार को देखती हैं, अगर आप स्वच्छ रहेंगी तो पूरा परिवार स्वच्छ रहेगा, पूरा परिवार स्वच्छ रहेगा तो विचार स्वच्छ रहेंगे और समाज स्वच्छ बनेगा। उस बात को लेके कहाँ कहाँ प्रधानमंत्री जी ने क्या क्या तो नहीं किया। मतलब कई बार तो ऐसा लगता है कि स्वयं बाबा साहब उनके अंदर बैठ के बोल रहे हैं और वो सारी विचारधारा को लेके चल रहे हैं। तो महिलाओं की प्रगति के तो वो बहुत बड़े समर्थक थे।
जी। और सबसे बड़ी बात यह है श्री प्रकाश जी, बहुत सारे ऐसे राष्ट्र रहे हैं भी आ, जो बड़े जो है आधुनिक विचारों वाले माने जाते रहे, लेकिन उन आधुनिक विचार वाले राष्ट्रों में भी महिलाओं को मतदान का अधिकार नहीं था। लेकिन भारत एक ऐसा राष्ट्र है, जब से यहाँ पर चुनावी प्रक्रिया शुरू हुई तब से आ, आ, महिलाओं को समान अधिकार है अपने मतदान करने का।
बिल्कुल।
कितना बड़ा आ, ये अधिकार समानता का महिलाओं को प्रदान किया गया हमारे संविधान के द्वारा, संविधान निर्माता बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के द्वारा।
प्रतिबिंब जी, जब आप संचालित कर रहे थे मैं सोच रहा था कि आप आदरणीय राष्ट्रपति जी का उल्लेख नहीं कर रहे हैं, और मुझे बहुत खुशी हुई जब आपने उल्लेख किया। देखिए, इस पद पर पहुंचना वो परिलक्षित करता है कि बाबा साहब का संविधान, बाबा साहब का कृतित्व, उनका व्यक्तित्व, उनका विचार किस तरह से समाज को संचारित कर रहा है, किस तरह से समाज को ताकत दे रहा है। और भारत के प्रत्येक प्राणी में, इसी नाते मैं कह रहा था कि आज बाबा साहब के बगैर, उनके विचारों के बगैर भारत की विकास यात्रा जो है उसकी संकल्पना बहुत मुश्किल है। तो बहुत महत्वपूर्ण रूप से बाबा साहब हम सब के जीवन को प्रभावित कर रहे हैं, हम सबके जीवन को छू रहे हैं। दूसरा विचार जो आपने रखा महिलाओं की राजनीतिक समानता और उनके मताधिकार का, आप जब संविधान पढ़ते हैं तो बाबा साहब ने एक ही लाइन में, एक ही स्ट्रोक में बहुत कुछ इस समाज को, भारत को दिया है। वो उन्होंने महिला क्या 18 वर्ष की उम्र प्राप्त युवक युवती किसी भी जाति का हो, किसी भी वर्ग का हो, किसी भी वर्ण का हो, किसी भी धर्म का हो, बगैर भेदभाव के उसको मताधिकार दिया। मताधिकार के साथ चुनावी प्रक्रिया में उम्मीदवार के रूप में सहभागिता का, भागीदारी का अधिकार दिया और कहीं पर भी कोई भेदभाव हमारा संविधान नहीं देता है। और यह सारा का सारा श्रेय तत्कालीन परिस्थितियों में बाबा साहब को दिया जाता है। मैं आपके माध्यम से एक बार ज़रूर कहना चाहूँगा कि जो लोग प्रश्न उठाते हैं उन्हें कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट ज़रूर पढ़नी चाहिए और कई जगहों पर आपको मिलेगा कि बाबा साहब ना होते तो क्या होता। बाबा साहब स्वयं लिखते हैं एक जगह कि संविधान सभा चल रही है, एम्स एंड ऑब्जेक्टिव तत्कालीन प्रधानमंत्री नेहरू जी पेश कर चुके हैं, उस पर चर्चा होनी है। जिसने पेश किया वो सदन में नहीं है, नेहरू जी सदन में नहीं है, यानी संविधान सभा में नहीं है, और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो कि अध्यक्ष हैं वो एकाएक बगैर किसी सूचना के बाबा साहब को कह देते हैं बोलने के लिए, उसको डिफेंड करने के लिए। ये उनका चातुर्य था, ये उनका अध्ययन था, ये उनकी क्षमता थी कि वो पूरे एम्स एंड ऑब्जेक्टिव को उन्होंने डिफेंड किया और इतनी सरलता से, इतनी सघनता से डिफेंड किया। और जब उन्होंने प्रत्युत्तर में पूछा तो उन्होंने कहा कि मैं जानता था कि आप अपने आप सब कुछ व्यवस्थित कर लेंगे। तो ऐसी क्षमताएं, अपार क्षमताएं बाबा साहब अंबेडकर में रही हैं जिनका दिग्दर्शन अभी भारतीय समाज को होना है।
और मैं पहले भी आपसे कह रहा था, उनकी जो रचना है प्रॉब्लम ऑफ रुपीस, उसके 100 साल पूरे हो रहे हैं। देश को पुनः उसका अध्ययन करना चाहिएगा, एक नया बाबा साहब उसमें से हमको अवश्य मिलेगा, ऐसी मेरी समझ बनती है।
जो आर्थिक विशेषज्ञ थे उनकी उस विशेषज्ञता पे भी हम चर्चा करेंगे। चूँकि अभी संविधान का जिक्र चल रहा है तो इसी जिक्र को थोड़ा सा और विस्तार देने की कोशिश करते हैं देवेंद्र जी। आ, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने कहा कि संविधान की निर्मित हो गई है, अंगीकार कर लिया गया है, इसे लागू कर लिया गया है, लेकिन इसके बावजूद भी देश में सब कुछ सही घटित रहेगा, कुछ गलत घटित नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। लेकिन उन्होंने ये भी कहा, साथ में जोड़ दिया कि अगर कुछ गलत होता है देश के भीतर तो इसका मतलब ये नहीं कि संविधान में कुछ दोष है, इसका दोष ये है कि हम उसको सही ढंग से लागू नहीं कर पा रहे।
बिल्कुल सही विषय उठाया आपने प्रतिबिंब जी। और संविधान का जब निर्माण हो रहा था और उनको अगर संविधान को वास्तव में समझना है, लोग बात तो करते हैं कि भेदभाव अब भी है, भेदभाव ये था वो था। संविधान सभा की संरचना देखिए आप, और उस संरचना में कौन लोग बैठे थे। अगर उनका ये मंतव्य होता जो हमारे कास्ट हायरार्की में जो अपर कास्ट से संविधान सभा में बैठे थे, तो वो तो कुछ लागू ही नहीं होने देते। लेकिन उस समय भी लोगों के दिमाग में ये था कि हमारे समाज में अच्छा संविधान आना चाहिए जिससे समाज चले, वही बाबा साहब का मंतव्य था। संविधान को बना के लागू करने के बाद जो उन्होंने बात कही कि अगर ये संविधान का दुरुपयोग होता है तो इसको जलाने वाला सबसे पहला व्यक्ति मैं होऊंगा, और अगर इसका सदुपयोग नहीं हो रहा तो इसका मतलब जो आपने बोला वो बिल्कुल सही है कि इसका मतलब ये नहीं है कि संविधान गलत है, बल्कि उनको ठीक से लागू नहीं किया गया।
ये आप आ, सीधे तस्वीरें देख रहे हैं सेंट्रल हॉल की। Lok Sabha अध्यक्ष आपको टेलीविज़न स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं नमन करते हुए बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के चित्र को। मल्लिकार्जुन खड़गे साहब भी आपको नजर आ रहे हैं, कांग्रेस के माननीय सांसद, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डा साहब पुष्प अर्पित करते हुए। संसद भवन के बाहर जो एक कार्यक्रम हो रहा था जिसकी तस्वीरें हमने पहले साझा की थी, जहां पर प्रधानमंत्री भी मौजूद थे, उससे इतर ये आ, केंद्रीय कक्ष का एक कार्यक्रम है। अब मंत्रिमंडल के सदस्य भी प्रणाम करते हुए, पुष्प अर्पित करते हुए, श्रद्धा सुमन अर्पित करते हुए।
संसद भवन के केंद्रीय कक्ष से सीधी तस्वीरें साझा कर रहे हैं लोकसभा अध्यक्ष और कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी आपको नजर आ रहे हैं। संसद भवन के केंद्रीय कक्ष की ये तस्वीरें हैं और कार्यक्रम बाकायदा प्रारंभ हो रहा है केंद्रीय कक्ष में। ये हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्था जो हमें विरासत में मिली है और जिसके लिए बहुत प्रयास किया भारत रत्न भीमराव अंबेडकर जी ने, वो ये तस्वीरें उसकी विशेषताओं को कहीं ना कहीं परिलक्षित कर रही हैं। श्री प्रकाश जी,
देखिए, <clears throat> बाबा साहब को जब मैं पढ़ता हूँ, जब उनको समझने की कोशिश करता हूँ, तो मैं कई बार सोचता हूँ कि इस व्यक्ति ने कितने बलिदान दिए, कितने स्वार्थों से उठ कर के किस तरह से समाज को, भारत को सींचने का प्रयास किया। संविधान के हवाले से ही जिक्र करूं, उन्होंने संसदीय लोकतंत्र को अध्यक्षीय लोकतंत्र के ऊपर महत्व दिया, जबकि उनकी अपनी जो समझ थी या उनकी जो अपनी पसंद थी वो अध्यक्षीय लोकतंत्र की तरफ थी।
जी।
जो संघीय ढांचा है वो अमेरिका के संघीय ढांचे को व्यक्तिगत रूप में पसंद करते थे, लेकिन भारतीय समाज का ऐसा गहरा अध्ययन उन्होंने किया, जब उनको लगा कि वो व्यवस्था यहाँ नहीं चल सकती तो उन्होंने अर्ध संघीय ढांचे को महत्व दिया और एक ऐसी संकल्पना संघीय ढांचे की की जिसको हम बहुत सफलतापूर्वक पिछले 75 वर्षों से उपभोग में, उपयोग में चल रही है या वो उपयोग में है। तो मैंने कहा ना, संविधान सभा के माध्यम से, संविधान के माध्यम से बाबा साहब ने जन जन तक अधिकार को पहुंचाया और उस जो बातें वो अधिकार में, मौलिक अधिकार में शामिल नहीं कर पा रहे थे, जिसको मैं बहुत शिद्दत से महसूस कर रहे थे कि राष्ट्र के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, वो सारी बातें हमको राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में मिलती हैं। आप देखें कि जो संविधान के स्रोत हैं उसमें अन्य राज्यों की सफलताओं का अनुभव भी शामिल है और ये उतना ही गुणी व्यक्ति जान सकता था जो सभी संविधानों का अध्ययन करता हो। और मैं राजनीति विज्ञान का विद्यार्थी हूँ, ग्रीक विचारक अरिस्टोटल के बाद शायद इतने उन्होंने, अरिस्टोटल ने एक सौ अट्ठावन संविधानों का अध्ययन ऐसा माना जाता है किया था, चाहे वो लिखित थे अलिखित थे। बाबा साहब के बारे में भी माना जाता है कि उन्होंने 60 देशों के संविधानों का अध्ययन किया था। इसी नाते उन पर यह महत्वपूर्ण जिम्मेदारी डाली गई। मैं आपको आपके माध्यम से एक बात और साझा करना चाहता हूं कि पंडित नेहरू जी और सरदार पटेल गांधी जी के पास विमर्श को ले पहुंचे विमर्श के लिए, और वे सर आइवर जेनिंग्स को संविधान सभा में एडवाइजर के रूप में आमंत्रित करना चाहते थे, लेकिन ब्रिटेन से।
जर्मन से, जर्मनी। जी।
लेकिन गांधी जी ने सुना और मुस्कुराते हुए कहा कि हमारे पास अपना आइवर जेनिंग्स है, और उन्होंने बाबा साहब का नाम सलाह के तौर पर दिया। तो जो लोग बाबा साहब और गांधी जी के बीच टकराव ढूंढते हैं, मैं उनको भी आपके माध्यम से बताना चाहता हूं कि बाबा साहब और गांधी जी एक अलग-अलग धारा के नेता थे जो समाज को अपने-अपने तरीके से सुधारने का प्रयास कर रहे थे या अंग्रेजी शासन सत्ता के विरुद्ध संघर्ष कर रहे थे। दोनों के रास्ते अलग थे, लेकिन लक्ष्य एक था, भारत को बनाना, मानवता की सुरक्षा करना, समानता को स्थापित करना, असमानता के जो तत्व हैं समाज से दूर करना। तो जहां आवश्यकता पड़ी वहां बाबा साहब ने गांधी को स्वीकार किया, और जहां गांधी जी को लगा कि ये कार्य बाबा साहब बहुत सुगमता से कर सकते हैं, वहां गांधी जी ने बाबा साहब को आगे किया। तो हमें टकराव की बजाय उन दो महान पुरुषों के बीच में जो साम्य है, जो उनके बीच संयोजन बना, उसका भी लाभ लेना चाहिए, उसका भी अध्ययन करना चाहिए।
जी जी। जी जी देवेंद्र जी, ये बात मैं पूछने वाला था और श्री प्रकाश जी ने बड़े विस्तार से इसका जिक्र कर दिया कि किस तरीके से एक दूसरे के सम्मान करते थे और संविधान सभा से अगर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जुड़ पाए तो उसके पीछे कहीं ना कहीं गांधी जी के विचार ने कार्य किया। अगर बात करें कि किस तरीके से भीमराव अंबेडकर जी गांधी जी का सम्मान करते थे, पूना पैक्ट अपने आप में एक ज्वलंत उदाहरण है। अगर अगर सम्मान नहीं रहा होता गांधी जी के प्रति बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का, तो वो पैक्ट नहीं हो पाता।
बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए, बहुत अच्छी बात कही है सर ने कि, और हमने शुरू में एक बात कही थी कि बाबा साहब का किसी से घृणा और द्वेष नहीं था। जब हम बात करते हैं कि बाबा साहब और गांधी जी के बारे में जो हमें बताया गया, उस भ्रम को इस माध्यम से आज हम तोड़ने की कोशिश भी करते हैं।
बाबा साहब जब गोलमेज सम्मेलन में थे तो गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी और बाबा साहब के बीच कुछ मतभेद हुए और उनको अंग्रेजों ने यहाँ पर विभिन्न माध्यमों के विभिन्न तरीकों से बताया कि दोनों के बीच बहुत ज़्यादा मतभेद हो, क्योंकि अंग्रेजों ने कोई एक भी अवसर नहीं छोड़ा भारत को तोड़ने का और नेताओं में मतभेद कराने का। बाबा साहब और गांधी जी में दोनों में एक बहुत बड़ी समानता जो थी वो देश को एक रखना चाहते थे। अब बाबा साहब ने वो जब कम्युनल अवार्ड लिया, वहाँ उनको दिया गया, एक्चुअली लिया नहीं दिया गया था ताकि समाज में भिन्नता पैदा हो जाए। तो गांधी जी ने ये कहा कि देखिए ये देश को तोड़ सकता है ये, और देश के टुकड़े हो सकते हैं, इसमें देश में विद्वेष फैल सकता है, इसको हम नहीं चाहते हैं। तो बा, बाबा साहब ने कहा कि ठीक है, कुछ समय के लिए हम इसको लागू करके और हम इसको आगे लेके जाएंगे, बाद में ख़त्म करेंगे। लेकिन गांधी जी जब अनशन पे बैठे, उस बात उस समय की बात मैं कर रहा हूँ, और जब अनशन पे, आमरण अनशन पे बैठे यरवड़ा जेल में, तब बाबा साहब का बड़ा दिल भी हुआ कि अगर गांधी जी इस तरह की बातें कर रहे तो कोई तो विचार होगा उनके दिमाग में।
जी।
खुद स्वयं बात करने गए हैं वहाँ पर, गांधी जी से भी मिले हैं, और मालवीय जी के, के को जब गांधी जी ने अपना प्रतिनिधि बनाया तो उस पर हस्ताक्षर भी किए उस पर, तो वो गांधी जी का सम्मान था। तो किसी तरह का ये नहीं फैलाना चाहिए कि गांधी जी और उनमें कोई ऐसा मानता थी। हाँ, एक बात जो बार बार सोशल मीडिया पे आती है कि वो कहते हैं कि मैं उनको महात्मा नहीं मानता, मैं उस पर भी बात करना चाहता हूँ।
जी।
देखिए, बीबीसी ने एक इंटरव्यू में दिखाया, अब एक व्यक्ति जब किसी एक चीज़ को मान चुके हैं, उन्होंने कहा कि मेरी महात्मा की डेफिनेशन में केवल महा बुद्ध फिट बैठते हैं, मैं बुद्ध को महात्मा मानता हूँ, इसके अलावा मैं सबको इंसान मानता हूँ। तो उसमें कौन सा गलत कह दिया बाबा साहब ने? जो जो कोई और इस डेफिनेशन में सही बैठेगा मैं उसको ले आऊँगा, मैं महात्मा कह दूंगा। लेकिन उन्होंने नहीं माना, ऐसा नहीं, उनको बहुत बड़े वो एक सुधारक मानते थे, उनसे सलाह भी करते थे, और यही कारण था कि उनका सम्मान करते हुए, जैसा कि सर बता रहे थे, गांधी जी ने उनका नाम लिया कि हमारे पास विद्वान है ना, हम बाहर से क्यों आमंत्रित करें, डॉक्टर अंबेडकर को बुलाइए और ये बनवाइए। उसका दूसरा कारण, एक और बात प्रतिबिंब जी मैं लाना चाहता हूँ कि 1935 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था, उसको बनाने में बाबा साहब की बहुत ज़्यादा भूमिका थी, जो कि एक छोटा संविधान ही है। इसीलिए गांधी जी को पूर्ण विश्वास था कि इस काम को करने के लिए अंबेडकर से कोई अच्छा व्यक्ति नहीं हो सकता, और उन्होंने प्रधानमंत्री जी को उस समय सलाह देके और उनका नाम लिया और उनको ड्राफ्टिंग कमेटी का अध्यक्ष बनवा दिया गया।
जी जी जी। बहुत बहुत सारे आयाम हैं बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी के व्यक्तित्व के, और उन आयामों की हम लोग चर्चा कर रहे हैं, और अवसर भी बहुत पुनीत और पावन है। आज हम हम और पूरा राष्ट्र बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जन्म जयंती मना रहे हैं। विभिन्न आयामों की अगर बात करें तो एक आयाम जिसका थोड़ा सा जिक्र आपने किया भी था श्री प्रकाश जी, उसको थोड़ा सा विस्तार से जानने की कोशिश करते हैं। एक कुशल अर्थशास्त्री के तौर पर आ, उनको बहुत सामने नहीं लाया गया, लेकिन एक बहुत ही कुशल अर्थशास्त्री थे और अगर अर्थशास्त्र के अगर उनके सूत्र हम लोग आज़ादी के पश्चात लगातार उसका प्रयोग हम लोग सही ढंग से करते तो बहुत सारे आर्थिक उतार चढ़ावों का हमें सामना करना पड़ा, उन उतार चढ़ावों का सामना हमें नहीं करना पड़, पड़ता। क्या ये बात भी सही है?
देखिए, बहुत सामयिक प्रश्न आपने पूछा है। बाबा साहब को जब हम पढ़ते हैं, उनके आर्थिक विचारों को पढ़ते हैं, तो प्रॉब्लम ऑफ रूपी जो उनकी थीसिस है उसको ही ठीक से पढ़ लिया जाए तो बहुत कुछ मिल जाएगा। रिजर्व बैंक आज हमारी इकोनॉमी किस दिशा में चलेगी उसको तय करता है, बैंकों की स्थिति उसके संरक्षण का काम करता है, रेपो रेट तय करता है। तो रिजर्व बैंक भारत को मिला, वो then भी बाबा साहब की है। एक बड़ी खूबसूरत बात बाबा साहब कहते हैं भारतीय समाज को देखते हुए। उनका कहना था कि हमारे जो जॉइंट परिवार हैं, संयुक्त परिवार हैं, वो टूट रहे हैं, बिखर रहे हैं। और जब ये परिवार बिखरते हैं तो हमारी जो जोत है, हमारे जो खेत हैं, वो छोटे होते जाते हैं। तो बाबा साहब ने वहाँ अपनी उस थीसिस में संरचना दी है कि खेत जो है, यानी जोत जो है, वो छोटी नहीं होनी चाहिए, उसका बड़ा स्वरूप होना चाहिए। खेत जब छोटे हो जाएंगे तो उसमें ट्रैक्टर नहीं चल सकते, उसमें तकनीक का उपयोग नहीं हो सकता, उसमें अच्छा उत्पादन नहीं हो सकता। तो बाबा साहब का यह सूक्त अगर हमारे नेताओं ने पढ़ लिया होता, उसको जान लिया होता ठीक से, तो शायद जो हमारा संयुक्त परिवार है उसको बचाने का भी ठीक से प्रयास हुआ होता, हमारी जो जोत छोटी होती जा रही है उसको भी बचाने का प्रयास हुआ होता। और तत्कालीन परिस्थितियों में वो संकल्पना कर रहे हैं उत्पादन कैसे बढ़ाया जाए, उत्पादन की क्षमता कैसे खेतों की बढ़े, उस विचार को भी शायद व्यवहारिक रूप दिया गया होता। इसके अलावा रुपए का अवमूल्यन, आज आप देखें कि आज प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में रुपए की ताकत बढ़ी है, तमाम देश हमारी करेंसी में व्यापार करने के लिए राजी हो रहे हैं। बाबा साहब अंबेडकर ने इस की तरफ तत्कालीन परिस्थितियों में 1918 में ही ध्यान दे दिया था और उन्होंने कहा था कि रुपए का जो अवमूल्यन है उसको इस रूप में परिभाषित किया जाए, उसके पीछे कुछ रिजर्व रखा जाए जिससे इसकी ताकत जो है वह अन्य अर्थव्यवस्थाएं भी महसूस कर सकें।
जी जी, जैसे कि हमने कहा कि पूरा देश बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जन्म जयंती।